नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों, आज का जो हमारा वीडियो है वो है amplifier board. जब हम कहीं मार्केट से परचेस करते हैं और जब हम उसका कोई वाटेज पूछते हैं कि इसका जो वाट है वो कितना है और इसका जो speaker इसके अंदर कनेक्ट होगा वो फोर ओम्स में होगा, एट ओम्स में होगा। तो यहाँ पर देखिए, आप कभी भी कोई सा भी amplifier अगर बोर्ड लेते हैं तो आपको जो वो वाटेज बताया जाता है वो बताया जाता है फोर ओम्स के speaker पे। एक चीज़ हमेशा याद रखें, आप चाहे नॉर्मल amplifier ले, क्लास डी amplifier ले, यानी कि कोई सा भी अगर amplifier लेते हैं तो वहाँ पर जो आपको वाटेज बताया जाता है वो बताया जाता है फोर ओम्स के ऊपर, यानी कि फोर ओम्स के speaker के हिसाब से आपको वाटेज बताया जाता है, चाहे वहाँ पर कोई सा भी amplifier हो। क्योंकि यहाँ पर जो आपको 90 परसेंट amplifier board जो मिलेंगे मार्केट के अंदर, वो या तो आपको फोर ओम्स पे वहाँ पर आपको वाटेज बताया जाएगा। क्योंकि आजकल क्या होता है कि जैसे कि आपको बताया जाता है कि जो आपका amplifier है वो है वहाँ पर 500 वाट में, यानी कि आपको बताया गया कि 500 वाट का जो आपका amplifier है वो वहाँ पर ये बोर्ड जो है वो 500 वाट में है, लेकिन वहाँ पर वो वाटेज कितना किस speaker के हिसाब से बताया उन्होंने, जो फोर ओम्स का speaker होता है, यानी कि जो फोर ओम्स का speaker होता है उसके हिसाब से आपको बताया गया है कि वहाँ पर जो उसका वाटेज है वो है 500 वाट। लेकिन यहाँ पर अब जब आप speaker लेने जाते हो, speaker आपको यहाँ पर मिलता है एट ओम्स के अंदर, यानी कि speaker तो आपको एट ओम्स का मिलता है, लेकिन जो amplifier का कैलकुलेशन आपको बताया जाता है वाटेज वो होता है आपका फोर ओम्स के अंदर। अब यहाँ पर speaker आप जो है कनेक्ट किस तरीके से करेंगे, अब यहाँ पर देखिए यही यहाँ पर जो कैलकुलेशन हमें देखना पड़ता है। अब यहाँ पर जब अब ये अगर मान के चलिए हमारे पास एक amplifier board है, वो है बोर्ड हमारे पास पचास वाट में, यानी कि जब हम उसे मार्केट से लेकर आए तो हमें उसको जो है बताया गया कि वो पचास वाट का amplifier board है, तो हमें पचास वाट बताया गया, तो वो पचास वाट जो कितने पे देगा, फोर ओम्स पे। अब फोर ओम्स पे जब वो पचास वाट देगा तो हम उसके कनेक्शन कैसे करेंगे। तो यहाँ पर अगर हम दो speaker को ले लेते हैं, ये हमने दो speaker के डिजाइन बनाए हैं, ये हमारा speaker का प्लस पॉइंट हो गया, ये प्लस पॉइंट हो गया, ये माइनस, ये माइनस। अब यहाँ पर जो ये speaker दो लिए हैं हमने, ये हो गए हमारे एट ओम्स का speaker है, यानी कि जो एक speaker है वो है हमारा एट ओम्स का, और यहाँ पर एक speaker की जो वाटेज है वो है पच्चीस वाट, पच्चीस वाट speaker हो गया। अब यहाँ पर बात करते हैं कि जब हम इन दोनों स्पीकरों को पैरेलल कनेक्शन कर देंगे, यानी कि माइनस से माइनस प्लस से प्लस जब हम इसको कनेक्शन कर देंगे तो यहाँ पर ये इसका माइनस पॉइंट हो गया, ये प्लस हो गया। तो अब यहाँ पर क्या होगा कि जो speaker है ये कितना हो गया, यहाँ पर एट ओम्स का speaker था, पच्चीस वाट था, लेकिन अब यहाँ पर जो इसकी कैलकुलेशन हुई है वो हुई है, ये speaker हो गया पचास वाट में, और यहाँ पर जो इसकी ओम्स हो गई वो फोर फोर ओम्स की इसकी कैलकुलेशन होगी। क्यों? जब हम किसी रेजिस्टेंस को पैरेलल कर देते हैं तो वहाँ पर उसकी ओम्स आधा हो जाता है और वाटेज वही रहता है। अब यहाँ पर बात आती है कि ये तो हमने दो speaker के कनेक्शन कर लिए क्योंकि हमें 50 वाट का amplifier बताया गया है, लेकिन अगर यहीं पर अगर हमारे पास कोई speaker ऐसा है जो 8 ओम्स के अंदर है, यानी कि 8 ओम्स के अगर अंदर हमारे पास कोई speaker है तो हम यहाँ पर कितने वाट का जो speaker है वो कनेक्ट करेंगे। तो यहाँ पर जो आपका यहाँ पर 50 वाट बताया गया है, यहाँ पर आपको speaker कनेक्ट करना है 30 वाट का, यानी कि 30 वाट का आपको speaker कनेक्ट करना है। ऐसा क्यों? क्योंकि जब आपको कोई भी amplifier का वाटेज बताया जाता है तो वहाँ पर आपका वाटेज बताया गया 4 ओम्स पे, और यहाँ पर जब आप 8 ओम्स का speaker कनेक्ट करोगे तो आपको वहाँ से जो उसकी जो वाटेज है उससे 30 या 20 परसेंट जो है उसको घटाना होगा। यानी कि अगर आपका amplifier यहाँ पर यहाँ पर देखिए, अगर आपके पास कोई amplifier है और वो हज़ार यहाँ पर 100 वाट का है तो यहाँ पर कैलकुलेशन जो बताया गया है आपको वो बताया गया है 4 ओम्स के ऊपर, और आपके पास अगर speaker 8 ओम्स का है तो यहाँ पर आपको speaker जो लगाना होगा वो लगाना होगा कम से कम 60 वाट या 70 वाट अगर 8 ओम्स का speaker है। तो इस तरीके से किसी भी बोर्ड का आप कैलकुलेशन कर सकते हो। तो दोस्तों मेरी ये जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को जरूर दबाना, क्योंकि आगे भी आपको इसी चैनल पे ऐसी ही जानकारी मिलती रहेगी।